नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आधार कार्ड के साथ कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है, कैसे पता करना इस वीडियो में आपको बताएंगे। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बहुत आसान तरीका से पता कर सकते हैं आपके आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल ओपन कीजिएगा और आपको सर्च करना है U I D A I. आपको लिखना है U I D A I. आपके सामने आधार कार्ड का ऑफिशियल वेबसाइट ये ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पे माई आधार वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है या फिर आप यहाँ पे भी क्लिक कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आधार कार्ड का ऑफिशियल वेबसाइट खुलेगा। आपको भाषा सेलेक्ट करना है, हिंदी इंग्लिश जो भी आप समझते हैं। उसके बाद नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा आधार सर्विस, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, अगर यहाँ पे क्लिक नहीं होता है तो आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे अभी यहाँ पे जो है प्रेस नहीं हो रहा है, यानी कि क्लिक नहीं हो रहा है, तो आपको बैक करना है और फिर यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा आपको माई आधार, ठीक है। ये माई आधार का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये नया पेज खुलेगा, ठीक है। अगर यहाँ से भी नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जो ऑप्शन है ये वाला जो ऑप्शन है, ठीक है, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको जो है ये जो ऑप्शन है डाउनलोड आधार, इस पर क्लिक करना है और फिर आपको उसी पेज पे लेके आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हम क्या करते हैं, इस पर क्लिक कर देते हैं और यहाँ से हम जानेंगे कि हमारे आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर रजिस्टर है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे ऑप्शन है, देख सकते हैं वेरीफाई ईमेल मोबाइल, ठीक है, इस पर क्लिक कर देना है और देखिए आपको ऑप्शन मिल जाएगा इस तरीके से। तो जिसको ईमेल आईडी देखना है तो इस इस पे ऑप्शन है और मोबाइल नंबर इस पे है, ठीक है। तो हमें जो है ईमेल वाला नहीं देखना है, हमें मोबाइल नंबर देखना है। तो ये ऑप्शन जो है आप देख सकते हैं वेरीफाई आधार, इस पर क्लिक कर देना है और फिर आपको जो अपना आधार नंबर और यहाँ पे कैप्चा कोड, कैप्चा कोड है आप देखेंगे जेड है, उसके बाद एल है और ए है, उसके बाद बी है, एक्स सी है। तो ये स्मॉल कैपिटल जो होता है वर्ड, ये भी आपको ध्यान देना है। और फिर आप जो आपके पास जो आधार नंबर है यहाँ पे टाइप करेंगे और सिंपली आपको जो है यहाँ पे एक ऑप्शन है प्रोसीड, इस पर क्लिक कर देना है। और जो भी आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होगा, यानी कि जो रजिस्टर होगा, यहाँ पे शो कर जाएगा तीन वर्ड का। जैसे कि आपके फैमिली में ये लास्ट का 836 नंबर किसके पास है, तो यही नंबर आपका लिंक है। अगर कोई भी मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो कोई नंबर यहाँ पे शो नहीं करेगा। आपको यहाँ पे जो देखने को मिलेगा एन यू डबल एल नुल देखेगा, तो फिर आपको समझ जाना है कि आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है। फिर आपको अपना मोबाइल नंबर आधार कार्ड में अपडेट करना होगा। तो मोबाइल नंबर अपडेट कर लेते हैं तो काफ़ी अच्छी बात है, अगर नहीं करते हैं तो कभी भी आधार कार्ड खो जाता है तो आधार कार्ड निकालना मुश्किल हो जाता है। आपका बैंक अकाउंट ऑनलाइन ओपन नहीं कर सकते हैं, बहुत सारे काम है जो कि ऑनलाइन नहीं होगा। तो इसीलिए आधार कार्ड में मोबाइल नंबर चेक करके देख लीजिए, अगर लिंक है तो अच्छी बात है, नहीं है तो आप नया मोबाइल नंबर लिंक करवा सकते हैं आधार सेंटर पे जाने के बाद। और अगर कोई नंबर इसमें लिंक है और वो नंबर खो गया है, आपके पास नहीं है, तो आप दूसरा नंबर चेंज के लिए भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं आधार सेंटर जाने के बाद, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि आपका आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर रजिस्टर है। तो वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा और आप अपना।